दोस्तों अगर आपको वुमेन वियर की ethnic wear की शॉप ओपन करना है तो दोस्तों आपको बहुत सारे कंफ्यूजन रहते हैं कि मैं ऑल ओवर इंडिया से कहां से बेस्ट स्टॉक लूं, जिसके कारण जो मेरा रिटेल का शॉप है वो दूसरों के से अलग होगा। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा best eight wholesale women ethnic wear market in India. दोस्तों आज मैं आपको आठ ऐसी मार्केट के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से अगर आपकी रिटेल की शॉप ओपन करते होंगे ना तो आपको कहीं पे जाने की जरूरत नहीं। जो मैं आपको मार्केट बताऊंगा ना उस मार्केट में आप जा करके आराम से स्टॉक परचेज कर सकते हैं। एक बात का आपको पहले मैं बता दूं कि मैं दोस्तों आपको मार्केट बताऊंगा, शॉप्स नहीं बताने वाला हूं, क्योंकि उस मार्केट के अंदर बहुत सारे आपको शॉप्स मिल जाएंगे, तो आपको जा करके देखना है। और एंड ऑफ the video मैं आपको बताऊंगा उस मार्केट में भी अगर आपको बेस्ट शॉप्स ढूंढनी है तो वो कहां से आप ढूंढ सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक देखिएगा। अगर दोस्तों आपको रिटेल की शॉप ओपन करना होगा तो, या फिर एग्जिस्टिंग में भी अगर आपकी वुमेन वेयर की शॉप है और कुछ बेस्ट होलसेलर देखना चाहते हैं तब पर भी आप दोस्तों वीडियो को पूरा देखेगा। तो वन बाय वन करके स्टार्ट करते हैं। नंबर एट से स्टार्ट करूंगा, फिर नंबर वन पे आऊंगा। तो आठवें नंबर का जो आता है दोस्तों वो रिंग रोड सूरत का आता है। सूरत में दोस्तों रिंग रोड करके जगह है, वहां पे कम से कम आपको मैं तो कहूँ हजार हजार पचास हजार से लेकर के साठ हजार तक आपको एक लाख रुपए एक लाख शॉप आपको मिल जाएगा, जहां से आप जा करके अपना वुमेन वेयर की परचेजिंग कर सकते हैं। दोस्तों सूरत में सबसे बेस्ट क्या होता है आपको पता है? सूरत के अंदर सबसे बेस्ट होता है कि आपको इकोनॉमिकल रेंज से लेकर के मतलब फिफ्टी रुपीज़ से लेकर के आपको तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच हज़ार रुपये तक आपको ड्रेस मटेरियल ethnic wear में मिल जाएगा। तो आप सूरत में अगर आएंगे तो आपके सारे प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो जाएंगे। और सातवें नंबर का दोस्तों आता है इसमें चेन्नई का। अभी चेन्नई के अंदर दोस्तों रंगनाथन स्ट्रीट करके है, Kanchipuram silk sari wholesale market भी है। दोस्तों मैं आपको इन दो मार्केट में इसलिए रिकमेंड कर रहा हूं ताकि आप वहां पे जा करके आराम से परचेजिंग कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा अगर आप साउथ के रहने वाले होंगे ना तो हंड्रेड परसेंट मैं बोलता हूं आपको बैंगलोर हो गया, तिरुपुर हो गया, कोयम्बतूर हो गया, इस साइड के अगर रहने वाले होंगे तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप चेन्नई में ज़रूर जाएं, क्योंकि वहां पे जाएंगे तो आपका ऑलमोस्ट सारे डिज़ाइंस आपको कवर अप हो जाएंगी। उसके बाद हमारा आता है मुंबई में, जो कि हमारा सिक्स नंबर है। मुंबई में दोस्तों जवेरी बाज़ार करके है और वहाँ पे मंगलदास मार्केट है। इन दो मार्केट में आप जाएंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम कलेक्शन मिल जाएगा। और साथ में मुंबई में आपको सबसे बेस्ट पता है क्या मिलेगा, वहाँ पर आपको कॉपी प्रोडक्ट मिल जाएगा। कॉपी इन the sense कि जो हॉलीवुड में बॉलीवुड में जो पहनते होंगे उनका आपको कॉपी मिल जाएगा, हूबहू कॉपी मिल जाएगा। तो आप उसको हाई मार्जिन में भी आराम से उसको सेल आउट कर सकते हैं। फिफ्थ नंबर का जो दोस्तों आता है वो आता है हमारा जयपुर का। जयपुर में दोस्तों त्रिपुला बाजार करके है और जयपुर टेक्सटाइल बाजार करके है। इन दो मार्केट्स में अगर आप जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा आपको अच्छा और बेहतरीन कलेक्शन मिल जाएगा। जयपुर के अंदर आपको जो कलेक्शन मिलेगा ना दोस्तों वो मिलेगा आपको एक तरीके से स्टाइलिश वेयर का कलेक्शन मिल जाएगा।
एथनिक का प्रॉपर कलेक्शन मिल जाएगा, क्योंकि जयपुर की हमारी जूती भी बहुत बढ़िया मिलती है। तो आप जयपुर में जाना बिल्कुल ना भूलें। ऑल ओवर वर्ल्ड से दोस्तों जयपुर में लोग आते हैं परचेजिंग करने के लिए, वहाँ पे बहुत बढ़िया मार्केट है, ज़रूर विजिट करिएगा। फोर्थ नंबर की दोस्तों इसके अंदर आती है अहमदाबाद की मार्केट। अब दोस्तों अहमदाबाद के अंदर मैं आपको दो मार्केट रिकमेंड करता हूँ, तीन मार्केट बताता हूँ। अहमदाबाद में आप नारायणगंज करके है और घी काटा करके है और न्यू क्लॉथ मार्केट। बेसिकली अगर आप इन तीन मार्केट में जाएंगे ना तो आपको लोअर रेंज से लेकर के मिड रेंज तक आपको सेगमेंट मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों अहमदाबाद में बहुत बड़ी बड़ी मिल्स है जहां पे आपको पूरा मैन्युफैक्चरिंग रेट आपको मिलेगा। लेकिन हाँ ये है कि आप पहले जाइएगा, विजिट करिएगा, स्टार्टिंग में ही आप परचेजिंग मत करिएगा, पहले आप जाइए, आप दस पंद्रह शॉप्स एक बार घूम लीजिए, उनके कार्ड्स ले लीजिए और वहाँ पे मतलब आप टिक कर दीजिए। एक तरीके से आपके मार्किंग होना चाहिए। मार्किंग किस तरीके से होना चाहिए, गुड बेटर बेस्ट करके। अब अगर गुड करते हैं तो ठीक है, बेटर करते हैं तो आप सोच सकते हैं दूसरी बार जाने के लिए, और बेस्ट अगर देते हैं तो इसका मतलब है कि आप वहाँ पे जा करके परचेजिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से जब आपके दस से पंद्रह स्टोर के ऊपर विजिट कर लेंगे तो आपको एक मार्केट का भी ओवरऑल मिल जाएगा। मैं आपको ये सब चीज़ की बात बता रहा हूँ, ठीक है, केवल अहमदाबाद की मार्केट नहीं बता रहा हूँ। सब पे जाकर के आप इसी तरीके से काम कर, मान लीजिए आप गुजरात के रहने वाले होंगे, आप दिल्ली के रहने वाले होंगे, तो गुजरात में आकर के आप शॉपिंग कर सकते हैं। यू पी में, महाराष्ट्र में है, एम पी में है, तो मैं आपको यही बोलूँगा एक बार आप मुंबई जाइए या फिर आप सूरत आइए, अहमदाबाद जाइए, तो आप बहुत अच्छे तरीके से आप काम कर सकते हैं। उसके बाद हमारा आता है तीसरे नंबर कोलकाता मार्केट। कोलकाता में दोस्तों बड़ा बाजार करके जगह है, बहुत बड़ी मार्केट है, सस्ता और बहुत अच्छा आपको स्टॉक मिल जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा कोलकाता में क्वालिटी थोड़ी आपको लो आएगा। अगर आपको प्रीमियम सेगमेंट का अगर आपको ओपन करना है ना तो मैं आपको बोलूँगा प्रीमियम के लिए आपको हमेशा जो है मुंबई में, दिल्ली में या फिर आपको गुजरात में आना पड़ेगा। दोस्तों आपको हमारे पास में भी अगर होलसेल में मेंस वेयर का अगर आपको स्टॉक चाहिए, मान लीजिए लेडीज़ वेयर का कर रहे हैं और अगर मेंस वेयर का चाहिए तो आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे पास आपको मेंस वेयर में लगभग सारी वैरायटी मिल जाएगा। स्क्रीन के ऊपर नंबर भी दिख रहा होगा, साथ में अगर डायरेक्ट हमारे से जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे रखा है, उस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे जुड़ जाएंगे। सेकंड नंबर का जो दोस्तों आता है वो आता है बैंगलोर का मार्केट। अभी बैंगलोर में दोस्तों एक ही मार्केट बताऊंगा आपको, चिकपैट करके जगह है, उस मार्केट के आपको जाएंगे आपके सारे प्रॉब्लम बिल्कुल अच्छे तरीके से शॉर्ट आउट हो जाएगा। लेकिन ध्यान रखिएगा बैंगलोर में केवल साउथ की वैरायटी ज़्यादा बिकती है, तो अगर आप नॉर्थ में रहने वाले होंगे ना तो आपको एक बार एक बार मिक्स करके आपको स्टॉक रखना पड़ेगा। फर्स्ट नंबर की जो आती है सबसे बेस्ट आती है वो आती है चांदनी चौक। अब दोस्तों चांदनी चौक में आपको क्यों बोला हूँ कि वहाँ पे एक मिक्स ब्रांड रहता है, वहाँ पे एक तरीके से वो खुद का भी वो बनाते हैं, साथ में आपको ऑल ओवर इंडिया से मतलब आपको दिल्ली में जो है वो आपको बेंगलोर का भी स्टॉक मिल जाएगा, मुंबई का भी मिल जाएगा, वाराणसी का भी मिल जाएगा, सूरत का भी मिल जाएगा, क्योंकि सभी लोग जो है वहाँ पे एक तरीके से बड़े बड़े होलसेलर भी होते हैं और मैन्युफैक्चर तो होते हैं लेकिन होलसेलर भी होते हैं जो कि बाहर का भी स्टॉक अपने पास में मंगा करके वो सेल आउट करते हैं। क्योंकि देखिए क्या होता है कि सब जो भी मैन्युफैक्चर होता है ना या फिर होलसेलर होता है वो चाहता है कि उनके पास में अगर कोई भी कस्टमर आए ना तो उसको एक ही घर के अंदर सब कुछ मिल जाए। तो इसलिए वो क्या करते हैं कि सब स्टॉक जो है ऑल ओवर इंडिया से एक ही प्लेस में मंगाते हैं और फिर जा करके अपने कस्टमर्स को वो देते हैं। उससे क्या होगा, उनका कस्टमर भी लॉयल रहता है, प्लस लॉन्ग टर्म के लिए जुड़ता रहता है। तो इस तरीके से अगर आप चाहें तो अपनी एथनिक वियर की, लेडीज़ वियर की, वुमेन वियर की अपनी शॉप इस मार्केट से चालू कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको फिर बोलूँगा, मैंने केवल आपको मार्केट बताया है, अब मैं आपको बताता हूं कि इन मार्केट्स में आप किस तरीके से बेस्ट होलसेलर के नंबर्स निकाल सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों आप अगर सूरत के होलसेलर का नंबर निकालना चाहते हैं रिंग रोड के, ठीक है, तो आपको क्या करना है, सिंपल सा जस्ट डायल पे कॉल करना है, उनको बोलना है कि मुझे आ, सूरत के एथनिक वियर के मैन्युफैक्चरर्स का नंबर चाहिए। फिर थोड़ी देर बाद फ़ोन करिए, उनको बोलिए सूरत के मैं एथनिक वियर के मुझे होलसेलर का नंबर चाहिए। तो इस तरीके से आप दो तीन बार कॉल करेंगे तो अलग अलग करके आपको नंबर देंगे। अब आप क्या करिए कि अगर रिंग रोड में भी बहुत सारी मार्केट, जैसे अवध मार्केट हो गया है, आपको बहुत इस तरीके अलग अलग मार्केट, तो उस अलग अलग मार्केट का भी अगर आप नंबर बोलेंगे ना तो जस्ट डायल में उनके पास में होता है, तो आपके पास में एक बड़ा डेटा हो जाएगा। आप क्या करिए, पहले उनसे व्हाट्सएप के ऊपर बात करिए, एक बार उनके नंबर्स कलेक्ट कर लीजिए, कम से कम पच्चीस से तीस लोगों के आपके उनसे कांटेक्ट कर लीजिए अगर आपको सूरत की प्लानिंग है। फिर आप क्या करिए, उनमें से देखिए तीस में से कौन से पंद्रह बेस्ट है, फिर पंद्रह में से देखिए दस कौन से, दस में से पाँच कौन से बेस्ट है। बट जब सूरत आएंगे तो टॉप टेन जो होंगे ना उनके पास आपको विजिट करना है। तो इस तरीके से अगर आप करेंगे ना तो बहुत अच्छे तरीके से आपके पास में एक यूनिक कलेक्शन आपके पास में हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा ये जो कलेक्शन होगा ना ये बिल्कुल धमाकेदार कलेक्शन होगा जो कि मार्केट में कहीं पे अवेलेबल नहीं होगा। तो दोस्तों अगर आपको मेंस वेयर का भी चाहिए तो आप हमसे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लग रहा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दोस्तों ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में इसी तरीके से हम लोग वीडियोज़ अपने लाते रहें। और दोस्तों आपका हर लाइक मुझे मोटिवेट करता है कि मैं और अच्छे वीडियोस बना सकूं। मिलते हैं दोस्तों हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।